है, हटी हमीर के नाम से हम जानते हैं। आज हम उस हटी हमीर की कहानियां सुनेंगे, उस रणथंभौर की कहानियां सुनेंगे। आपके सामने रणथंभौर का किला है, जिस किले के बारे में कभी अबुल फजल ने कहा था कि बाकी सब किले नंगे हैं लेकिन इस किले ने बख्तर पहन रखा है, बख्तर बंद किला है। सात पहाड़ियों से घिरा हुआ किला जो कि दूर से देखने पर दिखाई नहीं देता है। जंगल के अंदर उबड़ खाबड़ रास्ते पर बसा हुआ एरण दुर्ग, एरण का मतलब जंगल होता है, तो जंगल के अंदर बसा हुआ है दुर्ग रणथंभौर, जो हमीर की कहानियां सुनाएगा। नॉर्मल सी दो चार बातें कि रणथंभौर में चौहान वंश का शासन था, ऑब्वियस सी बात, उधर वालों की ब्रांच थी। पहला जो संस्थापक बताया गोविंद राज। गोविंद राज पृथ्वीराज चौहान का बेटा था, पृथ्वीराज का पुत्र था, सन ऑफ पृथ्वीराज चौहान। ऐसा कहा जाता है कि पृथ्वीराज चौहान को जब मार दिया गया था, कुतुबुद्दीन ऐबक जब यहाँ पे था तो इसने कुतुबुद्दीन ऐबक की अधीनता वगैरह स्वीकार कर ली थी और कुतुबुद्दीन ऐबक की सहायता से यह अजमेर की गद्दी पर बैठ जाता है। लेकिन पृथ्वीराज चौहान का एक छोटा भाई और था हरिराज, उसको बहुत गुस्सा आया और उसको लगा कि यार भैया इनके खिलाफ लड़ते लड़ते मर गए ना आप, अब इनकी सहायता से अजमेर की गद्दी पर बैठोगे। और हरिराज गोविंद राज को हटाकर और अजमेर पर खुद बैठ जाता है। तो गोविंद राज तो चुपचाप अपने यहाँ से रणथंभौर चला गया। उसने आपका काका जी से तो कौन लड़े, वो तो अपने रणथंभौर के अंदर चला जाता है, रणथंभौर में एक नए राज्य की स्थापना कर देता है। इधर हरिराज जो है वो अपने एक सेनापति को दिल्ली पर आक्रमण करने के लिए भेज देता है। चतरराज नाम का सेनापति था, इसको दिल्ली पर आक्रमण के लिए भेजा गया, लेकिन वो सेना दिल्ली के अंदर हार जाती है। कुतुबुद्दीन ऐबक को जब पता चलता है कि हरिराज जब वापस हार का बदला लेना चाहता अपने भाई का, तो कुतुबुद्दीन ऐबक एक बड़ी सेना लेकर आता है, अजमेर को घेर लेता है। उनकी सेना बहुत बड़ी थी, हरिराज के पास में बहुत कम सैनिक थे। हरिराज की सेना लड़ती है, हार जाती है कुतुबुद्दीन ऐबक से। ऐसा कहा जाता है कि जब हरिराज को लगा कि अब युद्ध हार रहे हैं तो हरिराज खुद अग्नि के अंदर प्रवेश कर लेता है। अब ये दुनिया, ये महफिल काम की नहीं है, तो उसने अग्नि दाह कर लिया था। और ऐसे कई राजाओं के बारे में कहानियां हैं कि जब अंतिम समय में उन्हें दिखा कि अब हार निश्चित है अपनी, तो अग्नि में प्रवेश कर लिया करते थे, कुल मिला के मरना पसंद किया करते थे। तो हरिराज ने, हरिराज पृथ्वीराज चौहान का भाई है, गोविंदराज का चाचा था, तो गोविंदराज को इधर से अजमेर से हटा दिया था, तो फिर उसके पास कोई रीजन भी नहीं बचा, तो वो आपके रणथंभौर चला गया। और रणथंभौर में उसने 1194, 1194 में एक नए राज्य की स्थापना की थी। अपने दो बातें याद रखने वाली कि रणथंभौर की चौहान ब्रांच का फाउंडर कौन था, तो गोविंदराज है। हु इज गोविंदराज? तो सन ऑफ पृथ्वीराज। एस्टेब्लिश कब किया? तो 1194 के अंदर उसने एस्टेब्लिश कर लिया था। बस दो बातें याद रखना, 1192 में बैटल ऑफ टेरेन है, 1194 में रणथंभौर में एक नया राज्य स्थापित कर लेता। कोई बात याद नहीं करनी, बस इतनी याद रखनी। आगे ये तीन चार राजा बने, केवल नाम नाम याद रखना। इसके बाद वाल्हन बना था, इसके बाद प्रहलादन बना था, इसके बाद वीर नारायण बना था, इसके बाद जतर सिंह बन गया था। कोई बातें नहीं है, नाम याद रखना। कभी कोई क्रोनोलॉजी पूछ ले कि इन राजाओं को क्रमानुसार सजाइए तो आपके थोड़ा सा ध्यान रहे, ट्वेल्थ क्लास की बुक में नाम लिखे हुए इसलिए मैंने बता दी। वीर नारायण के बारे में जरूर एक बात है कि इसने इल्तुतमिश के खिलाफ लड़ाई की थी।
काम की सी बात यह है कि ये इल्तुतमिश से लड़ा था, लेकिन बाद में इसे पकड़ लिया गया था, दिल्ली में ले जाकर मार दिया गया था। इल्तुतमिश भी दिल्ली का एक सुल्तान बना था अपने यहाँ पे, उसके खिलाफ लड़ाई की थी, बाकी कोई ज़्यादा बातें हैं नहीं, सीधे सीधे से नाम याद रख लेना आप। हम जिस राजा को पढ़ना चाहते हैं वो थे हमीर। बारह में इनके पिता जैत्र सिंह ने अपने जीवन काल के अंदर इसको राजा बना दिया था। सब पुत्रों में सबसे योग्य पुत्र था पिता जैत्र सिंह। अभी जो पीछे हम राजा पढ़ रहे थे, माता का नाम था हीरा दे। हीरा दे और जैत्र सिंह की संतान हमीर अपने पिता के योग्यतम पुत्रों में से एक था। और जैत्र सिंह ने इसको अपने जीवन काल में कहा, अपने तो अपना बेटा है, जो संभालेगा, जो करेगा, अब यही करेगा। तो बारह के अंदर इसको राजा बना दिया गया। राजा बनने के बाद हमीर अपनी दिग्विजय नीति अपनाता। दिग्विजय मतलब दिग का मतलब होता है दिशाएँ, विजय मतलब जीतना। मैं दिशाओं को जीतूँगा, मतलब सब दिशाओं के अंदर अटैक करूँगा और सब दिशाएँ जीत लूँगा। तो पहले भारतीय राजा अपनी सेना लेकर निकलते, आसपास के क्षेत्रों को जीत लिया करते थे, इसको उनकी दिग्विजय नीति कहा जाता था। तो हमीर की दिग्विजय नीति, तो इसने आसपास के कई राज्यों को जीता। दो तीन याद रखने वाले से, एक चित्तौड़ जीत लिया था इसने। चित्तौड़ में किस राजा को हराया? तो चित्तौड़ में हराया था समर सिंह। ये समर सिंह वही है जो रतन सिंह के पिताजी है। रतन सिंह जो अलाउद्दीन खिलजी के खिलाफ लड़ता है, पद्मिनी रतन सिंह वाला जो है पति है जो रतन सिंह का, सॉरी पद्मिनी के पति जो है रतन सिंह, उनके पिताजी थे समर सिंह। तो समर सिंह पर अटैक करता है और वहाँ से टैक्स वगैरह लेके आ जाता है। अपने यहाँ पर राजाओं का ये एक थोड़ा सा था कि कब्जा करने के, हराने के बाद में कभी कब्जे नहीं किए। कि पृथ्वीराज चौहान चंदेलों को हराता लेकिन वहाँ कब्जा नहीं करता, अपना एक बंदा छोड़ के आ गया, थोड़े दिनों बाद चंदेलों ने मान लो उस बंदे को हटा दिया तो वह ठीक है, अब दोबारा नहीं जाया करते थे। एक बार शक्ति प्रदर्शन कर दिया करते थे, उस राज्य पे कब्जा करने की ऐसी नीतियाँ होती नहीं थी। तो चित्तौड़ से टैक्स वगैरह लेके आ गया। ऐसे कहते हैं कुछ जगह थी भीमरस, वहाँ का राजा था अर्जुन, भीम अर्जुन याद रह जाएँगे, उसको हराया था। ऐसे आपके आबू, यहाँ का राजा था प्रताप सिंह, इसको हरा दिया। ऐसे आपके मालवा में धारा नगरी, यहाँ का राजा था भोज, भोज परमार, इसको हरा दिया था। तो आसपास में जितने एरिया थे सबको जीता। चित्तौड़ के राजा समर सिंह को हराया, भीमरस के राजा अर्जुन को हराया, आबू के राजा प्रताप सिंह को हराया, धार के राजा भोज परमार को हराया। कई सारे क्षेत्र इसने जीत लिए थे। मांडलगढ़ से टैक्स लिया था, इधर पुष्कर जीत लिया था, तो खूब काठियावाड़, गुजरात में जो काठियावाड़ है उसको जीत लिया था। पर राजाओं के तीन चार के नाम याद है। ये बात जब दिल्ली के सुल्तान को पता चली, दिल्ली का सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी, 1290 के अंदर खिलजी डायनेस्टी स्टेब्लिश होती है और उसको पता चला कि यार दिल्ली के ठीक नीचे राजस्थान है और राजस्थान का एक राजा आसपास के मालवा, गुजरात सब क्षेत्रों को जीत रहा है, ये ज्यादा शक्तिशाली होता जा रहा है। तो जलालुद्दीन खिलजी अटैक कर देता है। कहते हैं जलालुद्दीन खिलजी ने हमीर पर दो अटैक किए।
1290 के अंदर एक अटैक करता है, फिर एक अटैक करता है बारह सौ बानवे। दोनों बार हार का सामना करना पड़ा। जलालुद्दीन खिलजी के दोनों हमलों को हमीर ने विफल कर दिया था। सेकंड वाले में तो कहते हैं जलालुद्दीन खिलजी खूब दिन तक बाहर आके बैठा रहा था और उसे लगा कि नहीं यार मैं हमीर को हरा के ही आऊँगा। पर रणथंभौर का किला ऊपर इतना ऊंचाई पर बना हुआ था कि ऊपर से भाटा मारो तो नीचे के दस मिनट मार दो आप, तो। इसलिए जलालुद्दीन की पार नहीं पड़ी। फाइनली जब जलालुद्दीन को लगा कि हार जाएँगे यार, पार नहीं पड़ रही, तो उसने एक दिन अपनी सेना का कैंप उठाओ, वापस दिल्ली चलते हैं। जब आया था तब बहुत ही जोश के साथ आया था कि नहीं इस बार तो जीत के आएँगे, सबको सोगने खिला खिला के लाया था इस बार वापस नहीं आएँगे, अपने पिछली बार भले हार के चले गए, इस बार हार के नहीं आएँगे, इस बार जीत के आएँगे, अपने करो या मरो की लड़ाई है, डू और डाई। जाने लगा साथ वालों का, भाई साहब ये क्या बात हुई? तो उसने कहा कि क्या बात हुई, आपने कहा था किला जीत के आएँगे, बिना किला जीत के नहीं आएँगे। उसने कहा ऐसे दस किले इंपॉर्टेंट नहीं है मेरे लिए, मेरे लिए मेरा एक एक मुस्लिम सोल्जर इंपॉर्टेंट है, उसका बाल भी बंका नहीं होना चाहिए। मेरे मुस्लिम सैनिक मर रहे हैं और नहीं, मैं ऐसे मेरे मजहब के सैनिकों को मरता हुआ नहीं देखना चाहता, किला बाद में देख लेंगे। तो याद रखना कि ये किसने कहा था कि ऐसे दस किलों को मैं मुसलमान के बाल के बराबर नहीं समझता हूँ। ऐसा जलालुद्दीन खिलजी ने कहा था। कब कहा था? जब वो रणथंभौर हार गया था। खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, कुछ ना कुछ तो आपको बोलना पड़े। तो उसने दूसरे हमला जब उसका विफल हुआ तो उसने ये कहा था, लिखा हुआ है, मैं ऐसे दस किलों को मुसलमान के बाल के बराबर नहीं समझता। किले मतलब fort. I don't regard such ten of forts even equal to one hair of the Muslims. कि मैं ऐसे दस किले भी मुझे देते हो और यदि मेरे मुसलमान सैनिक मरते हो तो नहीं, मुझे मेरे भाइयों को बचाना ज्यादा जरूरी। कुल मिला के वो अपनी बेइज्जती को कैसे न कैसे करके कंपनसेट करना चाहता था कि नहीं साहब मैं तो इसलिए जा रहा हूं, देखो तुम्हारे लिए जा रहा हूं, बाकी किला तो जीतने के लिए आए थे यहाँ पे, ताकि ज्यादा बेइज्जती नहीं है। पर लोग तो मन ही मन हंसे कि वाह देख लिया यार, वहां बड़ी बड़ी बातें कर रहा था। तो याद रखना कि जलालुद्दीन के दो बार इसने जलालुद्दीन के हमले को विफल कर दिया था। आगे बढ़ते हैं, देखो अब थोड़े दिनों बाद जलालुद्दीन का जो भतीजा था अलाउद्दीन खिलजी, वो अपने चाचा को मार देता है और चाचा को मार के राजा बन जाता है। अलाउद्दीन खिलजी राजा बना। तो अलाउद्दीन खिलजी तो बहुत ज्यादा साम्राज्यवादी किस्म का राजा था कि दिल्ली सल्तनत में सुल्तानों का राज आने के बाद पहली बार किसी ने यह सोचा कि साउथ इंडिया के अंदर भी अपने को प्रचार प्रसार करना है, साउथ इंडिया में भी राज्य का विस्तार करना है, एम्पायर एक्सपांशन करना है, तो वो अलाउद्दीन खिलजी था। ये बात सोचने वाला व्यक्ति अलाउद्दीन खिलजी था। और कहते हैं अलाउद्दीन खिलजी ने तो कहा था कि मुझे पूरी दुनिया जीतनी है, सिकंदर सानी उपाधि धारण कर ली थी उसने, मैं दूसरा सिकंदर बनना चाहता हूं, सिकंदर की तरह बनना चाहता हूं। और वो काजी साहब थे और उन काजी साहब ने समझाया।
उन्होंने कहा यार दुनिया बाद में जीतना रे, पहले कम से कम ये भारत तो जीत ले। तुम ये नॉर्थ नॉर्थ में बैठे हो, नीचे साउथ पूरा पड़ा है इनके, कभी नर्मदा तो क्रॉस करो, कभी विंध्याचल की घाटियों के अंदर से तो निकलो, नीचे भी पड़ा है। तो साउथ के अंदर ही पहली बार कोई गया था तो आदमी उसी, उसी ने सबसे पहले हमले वगैरह करने शुरू कर दिए थे। तो अब वो जब साउथ तक जा रहा है तो आदमी राजस्थान की तरफ तो ऑब्वियस सी बात आएगा। तो अब अलाउद्दीन खिलजी ने हमले करने शुरू किए। 1301 में अलाउद्दीन खिलजी का रणथंभौर पर आक्रमण। हालाँकि इसके भी अटैक लंबे चले, 1299 के आसपास से अटैक होने लग गए थे, 1299 के आसपास से इसने अटैक कर दिए थे। बड़ा युद्ध 1301 वाला, इसलिए हम 1301 वाला पढ़ लेते हैं। हम कारण पढ़ते हैं कि वो क्यों अटैक करना चाहता था। एक तो ये कि रणथंभौर बहुत स्ट्रेटेजिक पोजीशन पर था अपने आप में, जैसे चित्तौड़गढ़ का किला, वैसे बहुत ऊँचा बना हुआ किला, उबड़ खाबड़ एक रास्ता, जंगल के अंदर था, जल्दी से दुश्मन को दिखाई नहीं देता था। तो अतः ऐसे किसी किले पर यदि कब्जा किया जाता है ना, तो आप संकट की घड़ी में कभी वहाँ शरण ले सकते हो, आपकी सेना को वहाँ रख सकते हो। फिर वही रणथंभौर भी, अब चित्तौड़ रणथंभौर ज्यादा दूर नहीं, पास पास में पड़ते थे कोई, तो दिल्ली से मालवा और दिल्ली से गुजरात वाला जो रास्ता है उसमें कहीं ना कहीं वो काम आ सकता था आपके। तो एक तो ये बड़ी बात थी। फिर रणथंभौर जैसे बड़ा दुर्ग यदि आपके कब्जे के अंदर आ जाता है तो बाकी राजस्थान वालों को आप डरा सकते हो वहाँ बैठ के कि अब रणथंभौर जीत लिया, तुम छोटे मोटों की तो औकात ही क्या है मेरे सामने। लिखा हुआ है रणथंभौर सामरिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण था। Ranthambore was strategically very important. Alauddin Khilji इस अभेद्य दुर्ग पर अधिकार, अभेद्य जिसको भेदा नहीं जा सके, अधिकार कर राजपूत नरेशों पर अपनी धाक जमाना चाहता था। Establish his supremacy over Rajput kings, कि नहीं भाई इनको डराया जाए कम से कम कैसे न कैसे करके। एक कारण तो यह था। दूसरा वही मैंने बता दिया कि जो हमीर आसपास में सबको हरा रहा है, उसकी धाक इतनी बढ़ रही है, तो दिल्ली का कोई सुल्तान ये नहीं चाहता था कि उसकी नाक के ठीक नीचे और कोई ये पंगे करे। लगता था यार जो आज मालवा गुजरात पर अटैक कर रहा है वो कल दिल्ली की तरफ आएगा, वो आए इससे पहले अपने चले। एक ये भी कारण था कि रणथंभौर दिल्ली के निकट था और यहाँ के चौहानों की बढ़ती हुई शक्ति का अलाउद्दीन खिलजी किसी भी स्थिति में सहन नहीं कर सकता था कि नहीं ये टॉलरेट नहीं करूँगा भाई, आप इतने शक्तिशाली कैसे हो रहे हो। फिर चाचा जी दो बार यहाँ से हार के गए थे, तो थोड़ा बहुत तो भतीजे के अंदर आता है, भले चाचा जी को मार के बनाओगे, नहीं यार चाचा जी का बदला तो लिया जाना चाहिए अपने, तो अपने चाचा के पराजय का बदला लेना चाहता था अपने। और फिर सौ बातों की एक बात, वो एक इंपीरियलिस्टिक रूलर था, वो अपने साम्राज्य का विस्तार करना चाहता था और उसको आक्रमण करना ही था। तो अलाउद्दीन एक महत्वाकांक्षी एम्बिशियस और वह रणथंभौर पर आक्रमण इसी नीति का परिणाम था। पर एक इमीडिएट कोज हुआ, एक तात्कालिक कारण हुआ। थोड़ा सा बात सुनना पहले। 1296 के आसपास में, 1296 के आसपास में मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया। मंगोल बेहद दुर्दांत आक्रमणकारी माने गए हमेशा, चंगेज खान ये सब मंगोल थे।
मंगोल अटैक करते हैं, जलालुद्दीन खिलजी उन मंगोलों को हरा देता है। तब अलाउद्दीन का चाचा जलालुद्दीन राजा था, हरा देता है। चार हज़ार मंगोल गिरफ़्तार कर लिए गए और मंगोलों को कहा गया कि इस्लाम स्वीकार करो वरना मार दिए जाओगे। उन्होंने सरेंडर किया और उनका ठीक साहब इस्लाम स्वीकार कर ले। तो चार हज़ार मंगोल मुस्लिम बना दिए गए। मंगोल मुस्लिम नहीं थे, चंगेज खान ये मुसलमान नहीं थे, प्रकृति पूजक टाइप के अलग ही से हुआ करते थे, बुद्धिज्म के बहुत नज़दीक सा धर्म हुआ करता था इनका। चार हज़ार मुसलमान मंगोल यहाँ पर मुसलमान बना दिए गए। उनके लिए बाकायदा दिल्ली में कॉलोनी बसाई गई जिसे आज भी मंगोलपुरी के नाम से जाना जाता है, और उन चार हज़ार मुसलमानों को अपनी सेना के अंदर शामिल कर लिया गया, उन जितने भी सैनिक बने उनको। बारह सौ निन्यानवे के आसपास में अलाउद्दीन खिलजी गुजरात पर अटैक करता है। गुजरात धन धान्य वाला प्रदेश सब लूटना चाहते थे, वो गुजरात पर अटैक करता है, अपने सेनापतियों को गुजरात भेजता है। उलूग खान, नुसरत खान नाम के उसके सेनापति थे जिनको गुजरात भेजा गया। जब वो गुजरात गए, गुजरात में धन लूटा, तो लूटने के बाद में जब धन का बंटवारा कर रहे थे तो उस धन के बंटवारे के अंदर मंगोलों का एक सरदार था मुहम्मद शाह, एक उसका साथी और था के हबरू, दो मंगोलों के सरदार थे। और इन्होंने उलूग खान को कहा कि जितना लूटा है ना उसका बीस परसेंट हमें दे, एक बट्टा पांच भाग हमें दिया जाना चाहिए, हमने ज्यादा अच्छे से लड़ाई की थी और तू हमें रुपए कम दे रहा है लूट में। उलूग खान का दे रहा हूं तो ले लो, मैं थप्पड़ मारूंगा। तो मोहम्मद शाह और के अबरू को लगा कि अच्छा हम अभी नए नए मुसलमान बने हैं ना, इसलिए तुम लोग हम पर विश्वास नहीं करते हो और इसलिए तुम लोग हमारे साथ ये भेदभाव करते हो, तो अपने बंदों को तो पैसे ज्यादा और हमें ऐसे इस प्रकार के कोई भी पैसे नहीं दिए जा रहे हैं, और वो वहां पर उनके खिलाफ बगावत कर देते हैं। तो कई मंगोलों को पकड़ के तो इन्होंने मरवा दिया। ये दो भाई वहां से भागने में कामयाब हो गए। कौन कौन? मुहम्मद शाह और केहबरू। भाग के कहां जाए? तो दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। खिलजियों का दुश्मन कौन? तो रणथंभौर का राजा हमीर चौहान। तो ये दोनों भाग के हमीर के पास आ गए और हमीर को आके कहा कि हमें शरण दे। किसके खिलाफ? अलाउद्दीन खिलजी के खिलाफ। हम दोनों से ऐसे ऐसे लड़के आ गए। हमीर ने कहा ठीक है रह जाओ। मोहम्मद शाह के ने वापस कहा कि सोच लो, हम इलम मांग रहे हैं तुमसे। हमीर ने कहा कोई हो तो क्या फर्क पड़ता है, इसका चाचा दो बार आके गया था, लास्ट में कैंप उखाड़ के तंबू ले जाने पड़े थे यहाँ से। अरे तुम तो मजे करो यहाँ पे। उल्टा मोहम्मद शाह को उसने एक जागीर दी, जगाना की जागीर, लो रहने की व्यवस्था और करवाता हूं आपको। कहते हैं अलाउद्दीन खिलजी इस बात से बहुत ज्यादा नाराज हुआ कि यार मेरे विद्रोही, मेरे रिबेल, और तू उनको असाइलम देगा, वो तेरे पास जाके रहेंगे। फिर एक कहानी यह भी आती है बीच में कहीं कि अलाउद्दीन खिलजी की एक बेगम थी, चिमना बेगम।